Students, SV kids academy online classes में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा फर्स्ट, जिसका फर्स्ट लेसन हम कर चुके हैं, इसमें बिना मात्रा के शब्द पढ़े थे। और अब हम पार्ट सेकंड ए और आ की मात्रा के शब्दों के बारे में पढ़ेंगे। ए क्या है? स्वर, और आ भी क्या है? स्वर। इनकी मात्राएं व्यंजन के ऊपर लगती है। व्यंजन कैसे श तक, ये व्यंजन है, इनके ऊपर स्वर की मात्रा लगती है। आओ हम ये पढ़ें। स्वर ए की कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए सीधा बोला जाता है क, ख, ग, घ, यानी इन पर कोई मात्रा नहीं लगी होती, सीधा उच्चारण होता है। यह सभी व्यंजनों में उपस्थित रहता है। जब स्वर ए को किसी व्यंजन से अलग किया जाता है तो उस व्यंजन के नीचे हलंत, हलंत का चिन्ह ये है, का चिन्ह लगाया दिया जाता है। क और ए को जोड़ने से क्या बन गया? क। ख के नीचे हलंत लगकर ए जोड़ने से ख, ग के नीचे हलंत लगकर ए जोड़ने से ग। इसी प्रकार से क ल मैं बन गया कलम। क्या बना? कलम। फ ल, ए का उच्चारण साथ में हो रहा है, फ ल, क्या बन गया? फल। अब ये पढ़ेंगे, प ग पग, मैं ग मग, क ब कब, र स रस, स ब सब, न ल नल, ज ग जग, ह ल हल, क ल कल, च ल चल। अब ये तीन वर्णों के शब्द हैं, क ल श, क्या बन गया? कलश। क म ल, क्या बना? कमल। ड ग र, डगर। ब र स, बरस। इनके बीच में ए का उच्चारण हो रहा है, हर वर्ण के साथ में ए का उच्चारण हो रहा है। प है न, पहन। अब चार वर्णों के शब्द देखो, ए च क न, अचकन। ट म ट म, क्या बन गया? टमटम।
थ र म स, क्या बना? थर्मस थर्मस। ख ट म ल, खटमल। प न घ ट, पनघट। देख कर लिखिए। ये पंक्तियाँ दी हुई हैं, इनको आपको देखकर यहाँ लिखना है। गड़ बेड़ गड़बड़, मैं ते मत कर कर, गड़बड़ मत कर। क्या बन गया? गड़बड़ मत कर। ये आपको यहाँ इस लाइन पे लिखनी है। घर घर चल चल, कर कर पढ़ पढ़, घर चल कर पढ़। ए मैं न अमन, स र प ट सरपट, चल चल, अमन सरपट चल। अब आ की मात्रा, आ की मात्रा कैसे लिखते हैं? ये सीधी लाइन, डंडा जो है ये आ की मात्रा का निशान है। अब ये देखो, मैं के आ की मात्रा लग गई माँ, ल के आ की मात्रा ला, क्या बन गया? माला। क्या बन गया? मा ला, माला। त के आ की मात्रा लग गई ता, ल के आ की मात्रा ला, ताला। क्या बन गया? ताला। इसी प्रकार देखो, ख के आ की मात्रा खा, न के आ की मात्रा ना, क्या बन गया? खाना। द के आ की मात्रा दा, न के आ की मात्रा ना, दाना। न आ न आ, क्या बन गया? नाना। भ आ ल आ, भाला। ब आ ज आ, क्या बन गया? बाजा। ला ले, क्या बन गया? लाल। सा ले, साल। ना क, नाक। रा मैं, राम। का ने, कान। भा र त, क्या बन गया? भारत। भारत क्या है? हमारा देश का नाम क्या है? भारत। कै तार, कतार। कतार यानी पंक्ति, लाइन। मैं का न, मकान क्या होता है? घर, जो हमारा, जिसमें हम रहते हैं, वो घर, मकान। त ब ला, तबला। तबला होता है बजाने वाला। जय हा जय, जहाज़। जा न व र, जानवर। क ला का र, कलाकार। आ स मा न, आसमान। भ ग वा न, भगवान। भगवान क्या होता है? भगवान को हम ईश्वर कहते हैं, जिनकी हम प्रार्थना पूजा पाठ करते हैं। पाठशाला, पाठशाला। पाठशाला क्या होता है? स्कूल, विद्यालय, उसको कहते हैं पाठशाला। अभी तो आप स्कूल आ नहीं रहे, जब स्कूल लग जाएँगे तब आप कहाँ जाओगे? पाठशाला। अब ये देखो, ये वाक्य दिए हुए हैं, इनको यहाँ साफ साफ सुंदर हैंडराइटिंग में लिखने हैं। बादल, बादल आया आया, बादल आया आया, बादल आया बादल आया। गड़ गड़ गड़गड़ करता करता, बादल बादल आया आया, गड़गड़ करता बादल आया। काला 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 काला, बादल बादल आया आया, काला काला बादल आया। जल जल बरसाता बरसाता, बादल बादल आया आया, जल बरसाता बादल आया। ये पंक्तियाँ और ये पंक्तियाँ ये आपको इस बुक में लिखनी है। कहाँ लिखनी है? इस बुक में ये जो लाइनें खींची हुई हैं इनके सामने ये दोनों लाइनें लिखनी हैं। और ये जो है आ की मात्रा के शब्द, ये आपको किस में करना है? गृह कार्य वाली कॉपी के अंदर। ये आपका आज का गृह कार्य है। इसको साफ सुंदर हैंडराइटिंग में बोल बोल कर लिखोगे।
ये आपका गृह कार्य है। ये जो है आ की मात्रा वाले शब्द, ये आपका गृह कार्य है। इसको आपको अपनी गृह कार्य की कॉपी में साफ सुंदर राइटिंग में बोल बोल कर लिखना है। दो तीन बार दिन में इनको रिवाइज भी करना है। धन्यवाद।